Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों फिर से आप लोगों के लिए Maths पजल का वीडियो लेके आया। दोस्तों आज की वीडियो में आपको अमेजिंग Maths पजल मिलेगा, जिससे दोस्तों आप बहुत कुछ सीखोगे। दोस्तों मैं चाहता हूं वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अच्छा सा कमेंट कर देना और जितना हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करना, जिससे हर एक लोग कुछ नई नई चीज सीख सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आपके सामने देखिए पहला क्वेश्चन लेके आया हूं, इसे कैसे सॉल्व करोगे। दोस्तों पजल में क्या होता है, आपको लॉजिक फाइंड करना होता है। तो लॉजिक कैसे फाइंड करोगे, आपको ध्यान से ऑब्जर्व करना है नंबर किस पैटर्न में दिए हुए हैं। अगर देखोगे यहां पर तो 3 4 8 6 12 16 24 और यहां पर क्वेश्चन मार्क। अगर और भी ऑब्जर्व करोगे तो आपको दिखेगा यहां पर 3, यहां पर 6, यहां पर 12 और यहां पर 24। हिंट मिल गया। हिंट क्या है दोस्तों, अगर ध्यान दोगे तो यहां पर यह है कि 3 है तो क्रॉस में देखोगे 6 है, तो 6 कैसे आया होगा, मल्टीप्लाई बाय 2 किया होगा 3 से, तो 3 2 जा 6 आ गया होगा। फिर यहां पर 12 कैसे आया होगा, 6 में मल्टीप्लाई बाय 2 किया होगा तो 12 आ गया होगा। और 24 कैसे मिला होगा दोस्तों, मल्टीप्लाई बाय आप 2 करोगे 12 में तो आपको 24 मिल जाएगा। तो यही पैटर्न में हम देखते हैं, इस तरह के क्रॉस देखते हैं हम लोग। तो यहां पर क्रॉस देखिए ये 4 है, 4 में मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो 8 मिल जाएगा। उसी तरह से दोस्तों यहां पर 8 है तो 16 कैसे आया होगा, मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो 16 मिल जाएगा। और इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा दोस्तों, 16 मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर 32 आ जाएगा। तो दोस्तों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो गया। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये पजल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट पजल लेता हूं आपके लिए। ये देखिए नेक्स्ट पजल, ये दोस्तों क्वेश्चन जो है स्टार टाइप के क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत से गवर्नमेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसे सॉल्व कैसे करोगे, सिंपल तरीका है दोस्तों, नंबर को ऑब्जर्व कीजिए। यहां पर 7 दिया है और यहां पर दोस्तों 15 दिया है, तो क्या लॉजिक है, तो 7 के टेबल में अगर आप पढ़ोगे तो 7 टू जा 14 होता है, यहां पर 15 दिया है तो 7 को मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो 14 आएगा, ठीक है 14 आएगा, और 14 में प्लस 1 करूंगा तो 15 मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए 31, तो 15 में मैं मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो क्या मिलेगा दोस्तों, मुझे 30 मिलेगा। यहां पर भी 1 प्लस किया था तो यहां पर भी 1 प्लस करूंगा तो मुझे 31 मिल जाएगा। यही लॉजिक से ये 63 भी मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों इसमें मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो मुझे मिलेगा यहां पर 62 प्लस 1 करूंगा तो 63 मिल जाएगा। यही लॉजिक से 127 आएगा। किस तरह से, इसे मल्टीप्लाई करूंगा 63 मल्टीप्लाई 2 तो मुझे मिलेगा 126 मिलेगा, और 126 में प्लस 1 करूंगा तो 127 मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों 127 में मैं मल्टीप्लाई करूंगा 2 से, ठीक है, सब में 2 से मल्टीप्लाई किया तो 2 7 जा 14, कैरी 1, 2 2 जा 4 और ये 1 आ गया यहां पर। फिर देखिए 2 1 जा 2, अब देखिए दोस्तों यहां पर 254 है, ये क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा, यहां पर प्लस वन करना होगा तो 255 होगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपका आंसर होगा दोस्तों 255। अब देखिए ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये भी पजल आप समझ गए होंगे। अब देखिए आपके लिए बहुत बड़ा अनाउंसमेंट करने जा रहा हूं। जैसे कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हो मैं अनअकैडमी पर Class 10 को पढ़ाता हूं मैं, और आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑफर लेके आया हूं। दोस्तों अनअकैडमी में प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए आपको कुछ पे करना होता है, मतलब सब्सक्रिप्शन खरीदना होता है, लेकिन दोस्तों आपके लिए मैं फ्री सब्सक्रिप्शन लेके आया हूं। सिर्फ करना क्या है दोस्तों, ये एक ऑफर है जिसके अंदर दोस्तों आपको डाउट पूछना है। अगर आप 7 डाउट पूछोगे तो आपको 7 डेज का फ्री प्लस सब्सक्रिप्शन दिया जाएगा। दोस्तों ये ऑफर बहुत ही बढ़िया ऑफर है। क्या करोगे, अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करोगे, उसमें आस्क the doubt एक फीचर होगा, उसमें क्लिक करोगे, जिस चीज में आपको डाउट हो, मैथ्स का क्वेश्चन हो गया, साइंस का क्वेश्चन हो गया, आपको फोटो क्लिक करके क्रॉप करके सब्जेक्ट सेलेक्ट करके सेंड कर देना है। 24/7 आपको एचडी वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में। दोस्तों सिर्फ डाउट पूछकर आप 7 डेज का प्लस सब्सक्रिप्शन जीत सकते हो। दोस्तों इससे आपके एग्जाम की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो दोस्तों फटाफट जाइए और आस्क the doubt में क्लिक करिए और अपने डाउट को पूछिए और 7 डेज का सब्सक्रिप्शन पाइए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं मैंने दोस्तों, हर एक इंफॉर्मेशन मिल जाएगा आपको, तो जल्दी जाइए और अपना डाउट क्लियर करिए। तो अब देखिए दोस्तों, अब आप लोगों के लिए मैं ये लेके आया हूं दोस्तों ये क्वेश्चन, इसे कैसे सॉल्व करोगे। अगर ध्यान दोगे दोस्तों, यहां पर भी आपको क्या करना है, नंबर को ऑब्जर्व करना है। अगर आप नंबर को ऑब्जर्व करोगे दोस्तों तो यहां पर क्या दिया है, 8 और 2 दिया है, और ये नंबर कैसे आएगा, तो यहां पर 8 को मैं मल्टीप्लाई बाय 2 करूंगा तो 16 मिल जाएगा। देखिए ये नंबर मिल गया है। अब दोस्तों 10 कैसे आएगा, तो ये 8 और 2 को मैं प्लस कर लूंगा तो मुझे यहां पर 10 मिल जाएगा। अब दोस्तों यहां पर 6 कैसे मिलेगा, तो ये 8 और 2 को फिर से मैं माइनस करूंगा तो मुझे 6 मिल जाएगा। तो यही पैटर्न चल रहा है। तो और एक नंबर चेक कर लेते हैं। देखिए यहां पर पहले मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो 5 4 जा 20, फिर मैं प्लस करूंगा तो 9, माइनस करूंगा तो 1। तो यही लॉजिक से दोस्तों ये आंसर आ जाएगा। क्या करोगे दोस्तों, पहले मल्टीप्लाई करोगे तो 7 3 जा 21, यहां पर 1, यहां पर 2, 7, 91 आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों क्या करोगे, यहां पर प्लस करना है तो इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या होगा दोस्तों, 20 आ जाएगा। फिर दोस्तों क्या करना है, इन दोनों को मुझे माइनस करना है तो 13 माइनस 7 कितना होगा दोस्तों, 6 होगा। तो देखिए कहां पर ऑप्शन दिया है, देखिए यहां पर ये ऑप्शन, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो गया। अब बोलोगे सर वहां पर तो 2006 है और आपका यहां पर तो 06 आया, ये रॉन्ग हो गया। रॉन्ग नहीं हुआ, क्योंकि दोस्तों ये देखिए ये मल्टीप्लाई करने पर आया है, ये प्लस करने पर आया है। माइनस करने पे आपको क्या करना होगा, दो डिजिट मेंटेन करना होगा, दो डिजिट मतलब 06, तब आपका आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप समझ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आपके लिए और एक क्वेश्चन ले रहा हूं मैं, ये वाला क्वेश्चन, इसे कैसे सॉल्व करोगे, ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी लॉजिकल क्वेश्चन है। इसे कैसे सॉल्व करोगे। अब देखो दोस्तों यहां पर नंबर दिया है और यहां पर अल्फाबेट दिया है।
कैसे सॉल्व होगा? तो ध्यान लगाइए, अगर इन सब नंबर को मैं प्लस कर दूं मैं तो क्या होगा, one plus one plus one plus one, तो आपको फोर मिलेगा। तो ये आर का रिलेशन क्या है इसके साथ? तो फोर का अगर स्पेलिंग लिखोगे दोस्तों तो एफ ओ यू आर, तो लास्ट देखिए लेटर दिया है ये, काफी लॉजिकल क्वेश्चन है। अब देखिए यहां पर देख लेते हैं, इन सबको प्लस कर लेंगे तो क्या मिलेगा दोस्तों, मुझे एट मिलेगा, और एट की स्पेलिंग देखोगे अगर तो लास्ट में आपको टी मिल जाएगा। उसी तरह से दोस्तों ये दो चार फाइव दिया है, इनको प्लस कर लीजिए तो आपको ट्वेंटी मिलेगा, और ट्वेंटी की स्पेलिंग देखोगे तो T W E N T Y, तो लास्ट में क्या आएगा, वाई आएगा, तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर दोस्तों वाई आएगा। तो option D is the right answer. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों जो भी मैंने इस वीडियो में सिखाया आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बताइए, और इस तरह का वीडियो आप चाहते हो तो वो भी कमेंट करके बताइए, जिससे हमें पता चले और आपके लिए नए नए वीडियो इस तरह से बना सके। तो फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज।